नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे नए यूटूब चैनल पर तो चलिए आपको थोड़ी गोगा मेडी की यातरा करवाते हैं गोगा मेडी हनमानगट जीले के नोहरत सील में इस्थित है यह है गोगा मेडी का रेलो इस्टेशन है जहां पर बहुत दूर-दूर से यातरी गुरु कोलकनाथ और जहारवीर गोगा जी के दर्शन करने के लिए आते रहते हैं गोगा मेडी दिल्ली से 250 किलोमेटर दूर और जैपुर से 370 किलोमेटर दूर है गोगा मेडी के रेलो शेशन से लगबग एक किलोमेटर दूरी पर जाहरवीर गोगा जी का मंदिर है गोगा मेडी में यातरियों के ठहरने के लिए बहुत सी सुखधाय उपलंद करवाई गई है गोगा मेडी का परमुक मंदिर नो सो पचास पर्श पुराना है इसे 1911 में बिकानेर के महराजा सिरी गंगा सिंग द्वारा त्यार और पुने निर्मान करवाए गया था गोगा जी के पुजारी चायल जाती के मुस्लिम है मंदिर एक बहुत ही धरम निर्पेक्स परकरती का है यह सभी जाती धरम समुदाय पंत सभी हिंदू और मुस्लिम का सम्मान करता है गोगा मेडी का विशाल मेला बादरपत महय के कर्शन पक्स की नौमी को लगता है गोगा जी गुरु गुरपनात के परम सिश्यते गोगा जी का जनम विक्रम समथ 2003 में चुरु जिले के दद्रेवा गाउ में हुआ था गोगा मेडी में गोगा जी का समाधी स्थल बना हुआ है गोगा जी राजस्थान के लोग देवता हैं जिन्हें जहारवीर के नाम से जाना जाता है इन्हें हिंदू, सिख और मुसलमान तिनों समधाय के लोग पूछते हैं जो एकता का परतीक है गोगा जी को सांपो के देवता के रूप में भी पूजा जाता है लोग उन्हें गोगा जी, गोगा वीर, जहार पीर, राजा मनलिक वे, जहार पीर के नामों से पुकारते हैं गोगा जी मेला बहुत आकरशक होता है जिसमें आप तरह तरह की दुकाने, जुले, देखने को मिलते हैं और आप बारगेनिंग भी कर सकते हैं मंदिर में ही गोगाजी की माता, बाचल और गोगाजी की पत्नी सिरियल देवी की समाधी पास-पास में बनी हुई है पूरे साल में गोगाजी के दर्शन करने लाकों सरधालू लगबग आते रहते हैं राजस्तान सरकार दवारा गोगाजी के मंदिर को एक विशाल रोप दिया गया यह है आपके सामने जहारविर गोगाजी की समाधी है जहाँ पर हिंदू और मुस्लिम समुधाय के लोग इनकी पूजा करते है दया मेंदू सब को प्रया गॉग्baatt igualता हिसी आपके से जनकी इस कहते है प guitar क्वाजी झाला कर nécessाई चलिख जएके सीघके आपके सरकार है जह वरे ऊवाजा उनकी विहा हु契ना उनकी प्वाजा भ्वाजाएवाश्मा टाह रहाजिक요 यहां पर आने वाले शड़ दालो पहले गोगा जी के गुरु सिरी गुरु गुरकनाथ के दर्शन करते हैं उसके बाद में गोगा जी के दर्शन करने के लिए गोगा मेडी में आते है गुरु गुरकनाथ का मंदिर गोगा मेडी से एक किलोमेटर की दूरी पर बना हुआ है यहां पर गोगा जी के जिवन प्रिचे के बारे में समार्क स्थल बना हुआ है यह जो सामनी गेट है यह समार्क स्थल है अब यहाँ से हम गुरुगोरगनाथ के मंदर की तरफ चलते हैं इस बीच रास्ते में काफी होटल्स, रेस्टोरेंट वैदरमसला बनी हुई है जहाँ पर आने वाले सरदालों के लिए ठैरने की उचित सुविधाय कम रेट पर की गई है रास्ते में कुछ ग्रीदारी करने के लिए दुकानी बनी हुई है जो बेहद आकर सक वहमन मौखक है गोगा मेडी के बस्टेंट से थोड़ी दूर पर सिर्शा रोड़ पे गुरु गोरगनात का मंदिल बना हुआ है गोगा मेडी भादरा से 17 किलोमेटर और नोहर से 31 किलोमेटर है गोरक तिला का निर्मान कारिय साल बर चलता रहता है मेले के समय में सरधालों की भीड बहुत जादा लगी रहती है यहां पर कारिगर पत्थरों से अपने हाथों की कला दवारा मूर्थियां त्यार करते हैं जो बेहद आकर्शक होती है अभी यह है आपके सामने गोरक तिला का प्रमुक दवार है तो चलिए इसके अंदर चलते हैं यहीं मुखे दवार के आसपास SBI बैंक और पुलिस चेशन बना हुआ है गोरक तिला का मंदिर नाथ संपरदाय का है नाथ पंत के नो सिध हुए हैं उन में से सबसे परमुक गोरक नाथ हैं जो एक सिध योगी थे इस स्थान को लोग गोरक तिला के नाम से जानते हैं यहाँ पर आज भी उनका अग्मी तप्स्थान यानि धुना यहाँ पर मुझूद है। इस मंदिर में बगवान सीव और भैरूजी और काली माता का मंदिर बना हुआ है। और कुछ समाधी भी यहाँ है। यहाँ पर बड़े उपर के रास्ते बनाए गए हैं। जो मेले के सम पर यह गटना के द्रश्टी गट चोक्सी के लिए इससे मेले की हर एक गतिवीदी पर नजर रखी जाएगी। मंदिर के आसपास बहुत सारी परसाद की दुकाने बनी हुई है। बीते वर्स गुर्ख टिला का निर्मान कारिये प्रगती पर रहा है और इससे गुर्ख टि नो बजे के बाद मंदिर के पटद्वार बंध हो जाती है। गुर्ख टिला मंदिर के बाल योगी महत रूपनाजी हैं जिनकी देख रेक में मंदिर का निर्मान बहुत खुबसूरत तरीके से करवाया गया है। मंदिर में प्रवेश करते ही आपको नात्पंत के नो सिद गुरूओं के दर्शन करने को मिलेंगे। और इसी मंदिर से थोड़ा सा दाई और चलने के बाद आपको बिल्कुल सामने यह जो मंदिर है यह काली माताजी का मंदिर है। इस मंदिर के अगर आप थोड़ा बाईं तरफ चलोगे तो आपको दिखाय देगा गुरूअक नात्जी का प्रमुक तपशतल। यह जो तपस्तल यानी दोना आपको दिखाई दे रहा है यह प्रमुक तपस्तल गुर्खनाजी का है जहां पर बैटकर गुर्खनाजी ने सालों तब किया था यहीं पर आसपास आपको स्री रादा कृष्ण जी और भैरवनाजी के मंदिर दिखाई देंगे दर्शन करने के बाद आप इस पीछे की रास्ते से बाहर की और प्रस्थान करेंगे मंदिर के बाहर एक विशाल तलाब बना हुआ है जिसमें सनान करने के बाद आप दर्शन करने के लिए मंदिर में जा सकते है इसी तलाब के साइड में आपको एक पर्क दिखाए देगा जो महंत बाल योगी रूपनाजी ने त्यार करवाया था पारक बहुत सुन्दर और अकर्शक बनाए गया है जहाँ पर बैठकर आप मनुरंजन कर सकते हैं और बच्चों के खेलने कूदने के लिए जूले लगाए गई है पारक में बहुत अच्छे अच्छे मूर्थियां बनाए गई है यहाँ पर बैठकर आप प्रकरती का आनंद ले सकते हैं इसी पारक में आपको किलास परवत पर बैठे बगवान सीव के दर्सनों में पारक में आपको किलास समते हैं मंदिर से निकलने के बाद सिर्षा रोड की तरफ चलते हैं तो आपको गुरुक तिल्ला का पिछे का द्वार्द खैदेगा वहां पर आने वाले यात्रियों के लिए पार्किंग की सुईदा की गई है तो उमीद करते हैं हमारा ये ठोटा सा प्रियास आपको पसंद आया होगा चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक जरूर करें धन्यवाद उन्यवाद झाल झाल